Hello friends, welcome to my channel Shikha Aggarwal. आप सोच रहे होंगे सैटरडे संडे क्लासेस क्यों नहीं आई। सैटरडे संडे फ्रेंड्स ऑफ रहता है, बच्चों को थोड़ा सा रेस्ट भी चाहिए। आज स्टार्ट करते हैं Nursery एंड KG Classes, मतलब L K G, U K G, nursery सब आ जाएगा इसमें, जैसे भी जिसके स्कूल में सिलेबस है उसके अकॉर्डिंगली। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी how to write small D English में and circle the first letter. And maths में आ जाएगा 2 digit what come after and write 101 से 110 तक 3 टाइम्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्मॉल डी कैसे लिखना है। स्मॉल सी आपको मैंने सिखा दिया था। स्मॉल डी भी लगभग सेम ही है। आपको पहले सी बनाना है, उसके लिए कर्व बनाना है एक, एंड ऊपर ले जाना है स्टैंडिंग लाइन में, और सेम उसी के ऊपर चलाते हुए पेंसिल नीचे लानी है, अलग से नहीं चलानी पेंसिल। फिर से बताती हूँ, slanting line, left curve, straight line ऊपर जाना है, पिंक लाइन से टच करना है, then नीचे आना है और थोड़ा सा बाहर निकालना है curve. Slanting line, left curve, नीचे आना है उसके बाद एंड थोड़ा सा बाहर निकालना है। This is small D of cursive writing. Slanting line, C and बाहर आना है नीचे आके। जब नीचे आएंगे तो सेम उसी लाइन पे आना है। अब देखिए इस तरह से जो लिखेगा सी ऊपर जाके इस तरह से जो बाहर आएगा, दिस इज़ रॉन्ग फॉर्मेशन। और एक बार और मैं बताती हूँ, स्लांटिंग लाइन सी और जो ऊपर जाके इस तरह से आएगा ये भी रॉन्ग फॉर्मेशन है। राइट फॉर्मेशन क्या है मैंने आपको बताया। स्लांटिंग लाइन सबसे पहले थर्ड लाइन से स्टार्ट करेंगे। कर्सिव राइटिंग का हर लेटर थर्ड लाइन से स्टार्ट होता है, इस तरह से नीचे आ जाना है। इसलिए डी से पहले आपको सी और ए ज़रूर सीखना है, उसी के अकॉर्डिंग आप ए में हम नीचे से ही मुड़ जाते हैं, डी में आपको ऊपर लेके जाना है और फिर पूरा नीचे आना है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आपको एक पेज करवाना है बच्चे से। और फ्रेंड्स जो भी मैं ये वीडियो बना रही हूँ ये सिर्फ इसलिए बना रही हूँ कि पेरेंट्स बच्चे को कैसे सिखाते हैं, कैसे पढ़ाएं घर में। ये इसका कोई वो नहीं है कि मैं कोई प्रोफेशनल टीचर नहीं हूँ, सिंपल ये बता रही हूँ कि पेरेंट्स घर में कैसे सिखाएं। अब आती है इंग्लिश की class, circle the first letter English में। उसमें आपको कुछ भी ऑब्जेक्ट्स बनाने हैं अल्फ़ाबेट के। इस तरह के आप कोई भी ऑब्जेक्ट्स बना दीजिए, for example fish, ice cream, apple, और ये मैंने ग्रेप्स बना दिए हैं, काइट बना दी है। और उसके बाद आप सामने कोई भी अल्फ़ाबेट्स लिख दीजिए, जैसे, आपको अगर स्मॉल में बच्चों को रिकग्नाइज़ करना ईजी है तो स्मॉल के लिख दीजिए, और उन तीनों में से एक लेटर जो है उस ऑब्जेक्ट का होना चाहिए। आइसक्रीम के लिख दीजिए, आई के जे कुछ भी लिख दीजिए, जिससे बच्चा इसमें सर्च करेगा कि कौन सा फर्स्ट लेटर बिल्कुल सही है।
अभी मैं बताती हूँ किस तरह से बच्चा इस एक्सरसाइज को करेगा। ये काइट बनी हुई है तो मैंने कोई भी थ्री लेटर्स लिख दिए जिसमें से एक काइट का फर्स्ट लेटर होगा। अब है सर्कल द फर्स्ट लेटर, तो बच्चा कहेगा this is a fish. What is this? This is a fish. तो फिश किससे स्टार्ट होती है? एफ से, तो बच्चा एफ को सर्कल करेगा। Ice cream, this is ice cream, I से स्टार्ट होती है। Same, this is apple, apple starts from A. This is grapes, G and K for kite. तो सर्कल द फर्स्ट लेटर, ये मैंने चार पांच ऑब्जेक्ट से बनाया है। आप पूरा इसको एक दो पेजेस के ऑब्जेक्ट्स बना के दीजिए, कम से कम दस बारह ऑब्जेक्ट्स, जिससे बच्चों को सारे अल्फ़ाबेट्स का ईजिली पता हो जाए कि कौन सा किससे स्टार्ट होता है। चलिए मैथ्स की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। मैथ्स में आता है two digit what come after. इस तरह से मैंने ये बना दिए हैं, कोई भी नंबर्स आप टू डिजिट्स के लिख लीजिए। इसमें जो सेकंड नंबर होता है वंस वाला सिक्स है, तो जो पहला नंबर है फर्स्ट वाला नंबर है ये सेम टू सेम आ जाएगा, what come after में सेम टू सेम आ जाएगा फर्स्ट नंबर। और जो सेकंड नंबर है उसका आप देखेंगे सिक्स के बाद क्या आता है सेवन। सेम इसी तरह फर्स्ट लेटर फर्स्ट नंबर जो है फर्स्ट डिजिट वो सेम टू सेम आ जाएगी। सेकंड के बाद क्या आता है टू के बाद थ्री, तो फोर्टी टू के बाद फोर्टी थ्री। अब जिसमें नाइन आता है उसका हम देखेंगे वन के बाद क्या आता है टू, और नाइन के बाद क्या आता है टेन, नाइन के बाद आता है टेन, तो टेन का सेकंड वाला लेंगे ज़ीरो, नाइन के बाद ज़ीरो आता है। इसमें सेम करेंगे, टू के बाद सेम टू का टू लिख देंगे और वन के बाद आता है टू, थ्री एट का एट लिख देंगे, थ्री के बाद आता है फोर। अब ये नाइन है तो फाइव के बाद क्या, फोर के बाद क्या आता है फाइव, नाइन के बाद आता है टेन, तो टेन का ज़ीरो, सिक्सटी फोर, सेवेंटी थ्री। आगे आप लोगों को समझ भी किस तरह से आपको बच्चों को पढ़ाना है। What come after कि फर्स्ट डिजिट सेम लिख देंगे, सेकंड डिजिट का आगे वाला नंबर लिखेंगे। अब आता है counting one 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 zero one से वन हंड्रेड टेन तक। एक्चुअली क्या होता है वन टू हंड्रेड की जो काउंटिंग होती है वो Nursery में करा दी जाती है या फिर KG में करा दी जाती है या एल के जी में। तो हम उसके बाद जो काउंटिंग होती है वन हंड्रेड वन से वन हंड्रेड टेन तक, इसमें आप इस तरह से कॉपी पे लिख देंगे एच टी ओ, वंस और टेंस की तो आपने वन टू हंड्रेड में पढ़ लिया होता है। अब आता है हंड्रेड्स, तो one hundred tens ones, hundred tens ones, hundred tens ones, three times आप कॉपी में लिख देंगे। तो बच्चे को बताइए वन ज़ीरो वन, अब वन हंड्रेड वन ज़ीरो तो सेम रहेगा, अब वन के बाद क्या आता है टू, तो लिखेगा बच्चा one zero two, one zero three, उसको वन टू थ्री तो आता ही होगा, तो one zero four, one इसी तरह से वन वन ज़ीरो तक पूरा लिखवाएगा। तो सेम आपको ही लिखना है, आपको अभी वन वन ज़ीरो से आगे नहीं बढ़ना है। सेम आपको थ्री टाइम्स करवाना है, वन ज़ीरो वन से वन हंड्रेड एंड टेन तक की काउंटिंग। इस तरह से बच्चे को वन हंड्रेड टेन तक की काउंटिंग अच्छे से आ जाएगी और हंड्रेड का जो मेन पर्पस है वो उसको आ जाएगा कि हंड्रेड टेंस वंस क्यों लिखते हैं। हंड्रेड की बात की काउंटिंग है ये one hundred one, one hundred two, one hundred three. तीन से चार साल के बच्चों को आप स्टोरी टेलिंग भी ज़रूर करवाइएगा, मतलब आप स्टोरी पढ़ के सुनाइए और उसको पहले एक लाइन लर्न करवाइएगा, जैसे one hot day a crow was very thirsty, एक दिन में एक लाइन कराइए, then next day दूसरी लाइन करवाइए। इसी तरह से उसको धीरे धीरे करके एक एक लाइन लर्न होगी तो वो पूरी स्टोरी लर्न कर लेगा। और इसमें जो मीनिंग है ना, जैसे but there was no water anywhere, all the lakes and ponds were dry, तो ड्राई का मीनिंग क्या होता है। At last he saw a pot under a tree, तो अंडर का मीनिंग क्या होता है। इस तरह से वो इंग्लिश के जो वर्ड्स होते हैं वो भी ईजिली उनको समझेगा। Under, up, on, tree with very little, little means क्या होता है, लिटिल क्या होता है, मोर क्या होता है। जैसे लिटिल आपने सिखाया तो साथ में आप उसको मोर का भी मीनिंग सिखा दीजिए। And was very low, low क्या होता है, हाई क्या होता है। He picked the pebbles one by one and dropped them into the pot. The water came up, the crow drank the water and the flew away.
इस तरह से आप बच्चों को स्टोरी करवाइए। फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब my channel.